Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों फिर से आप लोगों के लिए कमाल धमाल सेशन लेके आया हूं। दोस्तों आज के सेशन में मैं आपको सिखाऊंगा नंबर सिस्टम के सिक्स टाइप के क्वेश्चन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके exam के लिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके एक अच्छा सा कमेंट कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले दोस्तों आपके लिए मैं पहला क्वेश्चन लेने जा रहा हूं। देखिए ये वाला क्वेश्चन। दोस्तों नंबर सिस्टम में क्या होता है, बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट होता है क्योंकि दोस्तों समझ में नहीं आता है कि लॉजिक क्या है, कैसे यहां पर ये क्वेश्चन मार्क की जगह पर कौन सा ऑप्शन आएगा, समझ में नहीं आता है। लेकिन दोस्तों जो मैं ट्रिक आपको देने वाला हूं, अगर ये ट्रिक यूज करोगे तो इजीली आंसर फाइंड कर पाओगे। सिंपल क्या करना है दोस्तों, आपको इन दो नंबर के बीच में डिफरेंस निकालना है आपको। देखिए ये दो नंबर के अंदर डिफरेंस कितना है, तो वन का डिफरेंस है, तो लिख दिया मैंने। उसके बाद दोस्तों ये दो नंबर के अंदर डिफरेंस कितना है, तो यहां पर फोर का डिफरेंस है। ये दो नंबर के बीच में डिफरेंस कितना है दोस्तों, नाइन का डिफरेंस है, तो यहां पर लिख दिया मैंने। अब अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको कुछ यहां पर दिखेगा कि भाई ये क्या हो रहा है। तो ये वन है, ये फोर है और ये नाइन है। तो कहीं ना कहीं लॉजिक ये लग रहा है कि वन जो है वन का स्क्वायर, ये जो है दोस्तों टू का स्क्वायर, ये नाइन दोस्तों थ्री का स्क्वायर, तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर फोर का स्क्वायर आएगा। ठीक है, तो फोर का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, सिक्सटीन होता है। तो यहां पर मैं सिक्सटीन लिखूंगा, मतलब ये ट्वेंटी जो है दोस्तों ट्वेंटी प्लस सिक्सटीन करूंगा मैं, तो यहां पर दोस्तों क्वेश्चन मार्क के जगह पर ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों आपके लिए और एक क्वेश्चन ले रहा हूं मैं, ये देखिए इसे कैसे सॉल्व करोगे दोस्तों। सिंपल है, आपको क्या करना है, नंबर के बीच में डिफरेंस क्या है वो निकालना है। तो आप देख लीजिए ये दो नंबर के जो डिफरेंस कितना है दोस्तों, तो ये नंबर के बीच में डिफरेंस टेन का है, तो यहां पर मैं टेन लिख लेता हूं। उसके बाद देखोगे ये नंबर के बीच में डिफरेंस कितना है दोस्तों, तो ट्वेंटी का है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों ये दो नंबर के जो डिफरेंस कितना है दोस्तों, तो थर्टी का डिफरेंस है। तो यहां पर लॉजिक सेट हो गया कि अब जो नंबर आएगा तो यहां पर देखिए टेन, ट्वेंटी और ये थर्टी, ठीक है, तो यहां पर क्या होना चाहिए, फोर्टी होना चाहिए। तो यहां पर मैं फोर्टी लिख लेता हूं। इसका मतलब यह है सेवेंटी टू में मुझे फोर्टी प्लस करना है, तो कितना आंसर आएगा दोस्तों, वन हंड्रेड ट्वेल्व आएगा। मतलब इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर वन हंड्रेड ट्वेल्व, और आपका ऑप्शन देखिए, ऑप्शन यहां पर ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये भी आपको समझ में आ गया है, और वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोग भूल जाते हो। तो आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों इस क्वेश्चन में आप कुछ नया सीखोगे। क्या नया सीखोगे आइए आपको बताता हूं। सबसे पहले दोस्तों यहां पर देखोगे आप तो ये नंबर दिया हुआ है, तो सबसे पहले इन दो नंबर का डिफरेंस निकाल लेते हैं, तो इसका डिफरेंस वन आएगा, इसका डिफरेंस कितना आएगा दोस्तों फोर, और इसका डिफरेंस दोस्तों आपका एटीन आएगा। और ये दोस्तों बहुत बड़ा डिफरेंस है, नाइंटी सिक्स का डिफरेंस है। ठीक है, लेकिन अगर डिफरेंस को देखोगे तो कुछ लॉजिक समझ में नहीं आएगा, कुछ अलग पैटर्न फॉलो करना होगा। तो यहां पर एक काम करता हूं, यहां पर वन दिया है तो वन मल्टीप्लाई बाय वन लिखता हूं, प्लस वन करूंगा तो कितना मिलेगा दोस्तों, वन वन जा वन, प्लस वन करूंगा तो टू मिल जाएगा। मतलब इस नंबर से ये मिल गया मुझे, लेकिन ये पैटर्न आगे फॉलो होगा कि नहीं होगा वो भी तो देखना है, वो भी चेक करना है। तो एक काम करता हूं, यहां पर टू लिखा है तो यहां पर टू लिखता हूं, मल्टीप्लाई बाय दोस्तों यहां पर वन किया था तो यहां पर टू करूंगा और प्लस यहां पर देखिए प्लस क्या करना है आपको समझ में आ जाएगा। देखिए टू टू जा फोर लिखा मैंने, यहां पर मुझे सिक्स चाहिए तो क्या प्लस करना होगा, मुझे टू प्लस करना होगा। तो दोस्तों फोर प्लस टू क्या होगा, सिक्स होगा। तो ये लॉजिक मुझे समझ में आ गया। अब देखिए यहां पर टू था, यहां पर सिक्स है, तो यहां पर मैं सिक्स लिखूंगा और सिक्स में क्या करूंगा दोस्तों, यहां पर वन मल्टीप्लाई किया था, यहां पर टू मल्टीप्लाई किया था, यहां पर क्या करूंगा दोस्तों, थ्री मल्टीप्लाई करूंगा। तो सिक्स थ्री से कितना होगा, एटीन होगा। यहां पर ट्वेंटी फोर चाहिए मुझे, तो क्या प्लस करना होगा, मुझे प्लस करना होगा सिक्स प्लस करना होगा, जिससे ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो मुझे यह समझ में आ गया जो प्लस कर रहे हैं हम लोग, एग्जैक्टली जो नंबर दिया है वही प्लस कर रहे हैं हम लोग, इतना क्लियर हो गया। अब क्या करेंगे दोस्तों, आगे यही पैटर्न फॉलो करेंगे कि ट्वेंटी फोर दिया है, ट्वेंटी फोर में क्या करूंगा दोस्तों, यहां पर वन, यहां पर टू, यहां पर थ्री, तो यहां पर फोर आएगा, ठीक है। तो अब दोस्तों मैं ये ट्वेंटी फोर को यहां पर प्लस करूंगा तो फोर फोर जा सिक्सटीन कैरी वन, फोर टू जा एट, एट प्लस वन नाइन हो गया, प्लस ट्वेंटी फोर करूंगा कितना होगा दोस्तों, वन हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा। क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो ये पैटर्न आपको समझ में आ गया। अब इसका आंसर कैसे निकालोगे, सिंपल तरीके से 120 मल्टीप्लाई बाय 5 प्लस यहां पर दोस्तों 120 करोगे तो दोस्तों 12 फाइव कितना होता है, 60 होता है, ये दोस्तों जीरो है तो यहां पर आ गया, तो यहां पर 120, 600 प्लस 100 700, ये 20 साथ में आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा दोस्तों, इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर 720 आएगा। ऑप्शन देख लीजिए दोस्तों, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो गया। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा। कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। अब दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ा अनाउंसमेंट लेके आ रहा हूं दोस्तों। सबसे पहली बार आप लोगों के लिए कुछ कोर्स डिजाइन किया है दोस्तों, और ये कोर्स दोस्तों बहुत ही अमेजिंग कोर्स है, क्योंकि दोस्तों हो कोई भी exam आएगी यही वाली maths trick काम। दोस्तों ये कोर्स आपके बहुत सारे competitive exams में आपको काम आएगा, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे maths trick रखे हैं जिससे कम टाइम में आप बहुत ज्यादा पेपर को अटेम्प्ट कर पाओगे। दोस्तों 90% ऑफ रखा है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, फोर नाइनटी नाइन रुपीज में आपको ये कोर्स मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों ये वीक जो है दोस्तों ईद का वीक है, इसीलिए दोस्तों आपके लिए स्पेशल ऑफर लेके आया हूं। देखिए Helpline No. यहां पर दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में सब कुछ लिंक दिया हुआ है दोस्तों, सब डिटेल आपको मिल जाएगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप इस Helpline No. पे कॉल करके आप हर एक चीज इंफॉर्मेशन ले सकते हो। और ये ऑफर दोस्तों कम टाइम के लिए है। देखिए यहां पर दिया है ऑफर जो है टेंथ मई रात के 12 बजे तक है। तो जल्दी से दोस्तों ये ऑफर का फायदा उठाइए और दोस्तों गवर्नमेंट exam की तैयारी अच्छे से कीजिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये कोर्स आपको पसंद आया होगा। अब आगे बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन अब इसे दोस्तों कैसे सॉल्व करोगे? सबसे पहले दोस्तों क्या करोगे आप, इसका कॉमन डिफरेंस निकालोगे। तो यहां पर डिफरेंस निकालने जा रहा हूं दोस्तों, ये सिक्स है, ये ट्वेल्व है, तो यहां पर सिक्स। अब देखिए ये देखिए ट्वेल्व और यहां पर थर्टी सिक्स, तो कितने का डिफरेंस होगा दोस्तों? ट्वेंटी, आई थिंक फोर का डिफरेंस होगा, ठीक है। तो ध्यान दोगे दोस्तों तो आपको आंसर अपने आप पता चलने लगेगा। कैसे? यहां पर ट्वेल्व, तो सिक्स में मैंने क्या मल्टीप्लाई किया होगा तो ट्वेल्व आएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, काम हो गया। अब दोस्तों ट्वेल्व में मैं क्या मल्टीप्लाई करूंगा, मैं जो थर्टी सिक्स आएगा, ट्वेल्व थ्री से थर्टी सिक्स, तो यहां पर टू, यहां पर थ्री, तो एक काम करना है और आंसर अपने आप आ जाएगा। कैसे? कि ये थर्टी सिक्स में मल्टीप्लाई बाय फोर करना, अगर ये आ गया तो हमारा पैटर्न फॉलो हो जाएगा। तो यहां पर दोस्तों थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई बाय फोर करूंगा तो फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, फोर यहां पर टू कैरी हो गया, फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू कितना होगा दोस्तों, फोर्टीन होगा। देखिए हमारा पैटर्न फॉलो हो गया। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, ये वन फोर्टी फोर में मल्टीप्लाई बाय दोस्तों यहां पर टू थ्री फोर हुआ है तो यहां पर फाइव होगा, तो वन फोर्टी फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव करोगे, फाइव फोर जा ट्वेंटी, जीरो यहां पर टू कैरी, फाइव फोर ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, यहां पर टू, यहां पर टू आ गया, फाइव वन जा फाइव प्लस टू सेवन, सेवन ट्वेंटी। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आपके लिए और एक क्वेश्चन लेके आ रहा हूं, देखिए ये रहा। इसे कैसे सॉल्व करोगे, ध्यान से अगर देखोगे दोस्तों तो यहां पर क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है। देखिए ये सेवन है, ये नाइन है, डिफरेंस टू का है। अब देखिए ये नाइन है, ये ट्वेल्व है, डिफरेंस कितना है दोस्तों, थ्री का डिफरेंस है। अब यहां पर ट्वेल्व है और सेवनटीन है, डिफरेंस कितने का है दोस्तों, यहां पर आपका फाइव का डिफरेंस है। अब देखिए यहां पर सेवनटीन और ट्वेंटी फोर है, डिफरेंस कितने का है दोस्तों, देखिए यहां पर सेवन का डिफरेंस है, ठीक है। अब दोस्तों इनके बीच में डिफरेंस देखिए ट्वेंटी फोर और थर्टी फाइव, डिफरेंस कितने का है दोस्तों, यहां पर ध्यान दोगे तो यहां पर सिक्स और यहां पर फाइव, सिक्स फाइव इलेवन, इलेवन का डिफरेंस है, ठीक है। अगर आप यहां पर डिफरेंस देखोगे टू थ्री फाइव सेवन इलेवन, पहले आपको समझ में नहीं आएगा क्या हो रहा है, लेकिन अच्छे से ऑब्जर्व करोगे कि यहां पर टू, यहां पर थ्री, यहां पर फाइव, यहां पर सेवन और यहां पर इलेवन है, तो कहीं ना कहीं प्राइम नंबर तो नहीं हो रहा है। तो यहां पर टू थ्री फाइव सेवन इलेवन ये सब क्या है, प्राइम नंबर है। तो नेक्स्ट प्राइम नंबर कौन सा होगा दोस्तों, नेक्स्ट प्राइम नंबर आपका थर्टीन होगा, ठीक है। तो थर्टी फाइव में अगर आप थर्टीन प्लस करोगे तो फोर्टी एट मिलेगा। तो देखिए ऑप्शन में कहां है फोर्टी एट, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो गया। तो ये भी पैटर्न आपने सीख लिया। अब आपके लिए और एक क्वेश्चन, इसे कैसे सॉल्व करोगे, ध्यान दीजिए। सबसे पहले क्या करना है, हमें डिफरेंस निकालना है। तो यहां पर देखिए ये थर्टीन है, ये सेवनटीन है, डिफरेंस कितने का होगा दोस्तों, फोर का होगा। अब देखिए यहां पर सेवनटीन और यहां पर फिफ्टीन, उल्टा हो रहा है, मतलब यहां पर माइनस टू, ठीक है। फिर दोस्तों आप देखिए 15 है और 19 है, क्या हो रहा है, प्लस फोर हो रहा है। अब देखिए 19 है और 17 है, फिर से माइनस टू हो रहा है, तो यहां पर plus four minus two plus four minus two, तो आगे क्या होगा दोस्तों आपका प्लस फोर होगा, तो 17 प्लस फोर करूंगा तो 21 मिल जाएगा, तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर 21 होगा, तो ऑप्शन मेरा A is the right answer. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। ओह, ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जो भी मैंने इस वीडियो में सिखाया आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके बताइए, और दोस्तों इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए अगर तो भी आप कमेंट करके बताइए। और आपको कहना चाहूंगा इस वीडियो को आप इतना शेयर कीजिए जिससे दोस्तों हर एक लोग कुछ नया नया सीख सके। तो फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज।